भारत के सबसे बड़े रेड लाइट एरिया। नंबर एक, sonagachi, Kolkata. आपको बता दें कि भारत के पूर्वी भाग के सबसे बड़े महानगर sonagachi को एशिया का सबसे बड़ा रेड लाइट एरिया कहा जाता है। यहाँ करीब ग्यारह हजार वेश्याएं जिस्म का धंधा करती हैं। यह जगह उत्तरी Kolkata के शोभा बाजार के समीप है, जो भारत में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है। नंबर दो, kamathipura, Mumbai, एशिया के सबसे पुराने रेड लाइट एरिया में से एक है। इसका एक लंबा इतिहास है जो औपनिवेशिक काल से जुड़ा है। व्यापार को खत्म करने के प्रयासों के बावजूद kamathipura भारत नहीं बल्कि पूरी दुनिया के सबसे प्रमुख रेड लाइट एरिया में चर्चित है। इसे एशिया का सबसे पुराना रेड लाइट एरिया kamathipura है। नंबर तीन, दिल्ली का gb road राजधानी के सबसे बड़े रेड लाइट क्षेत्रों में से एक के रूप में कुख्यात है। यह देश के विभिन्न हिस्सों से लोगों को आकर्षित करता है। इस इलाके का भी अपना इतिहास है। कहा जाता है कि यहां मुगल काल के समय में कुल पांच रेड लाइट एरिया यानी कोठे थे। नंबर चार, budhwar peth। महाराष्ट्र के पुणे में स्थित budhwar peth देश में सबसे मशहूर रेड लाइट एरिया है। यहां बड़ी संख्या में नेपाली लड़कियां देह व्यापार का काम करती है। बताया जाता है कि यहां लड़कियों को बहला फुसलाकर इस घिनौने काम में धकेल दिया जाता है। खास बात यह है कि budhwar peth पुणे का यह गंदा बाजार पुणे के विख्यात दगड़ू सेठ गणपति मंदिर के पास है। मंदिर जाते और लौटते वक्त आपको यहाँ की मुख्य सड़क पर कई लड़कियों आपको लुभाते हुए मिल जाएंगी। नंबर पांच, इलाहाबाद में मीरगंज रेड लाइट एरिया तकरीबन डेढ़ सौ साल पुराना बताया जाता है। यहाँ की पुरानी इमारतों से ढकी हुई बंद गलियों में काम को अंजाम दिया जाता है। इस बाजार में महिलाएं सज धज कर सड़क से आने जाने वाले को अपने पास बुलाती हैं। बताया जाता है कि पहले यहाँ कोठे भी चलाए जाते थे। यहाँ अवैध तरीके से व्यापार होता है। नंबर छह, वाराणसी का शिवदासपुर पवित्र शहर के धार्मिक स्थलों से सटे अपने रेड लाइट क्षेत्र के लिए जाना जाता है। यहां स्थित दाल मंडी इलाका भी तमाम तरह के कानूनी पाबंदियों के बाद भी आज भी चल रहा है। यहां की तंग गलियों में घर के बाहर खड़ी लड़कियां ग्राहकों को उसी पारंपरिक तरीके से रिझाती नजर आती हैं, जैसे एक समय यहां चलने वाले कोठे में पारंपरिक रूप से चलन में था। नंबर सात, मुजफ्फरपुर में चतुर्भुज स्थान, बिहार। ये बिहार में वश्या की महत्वपूर्ण उपस्थिति वाला क्षेत्र है। कई जमीनी स्तर के संगठनों और सरकारी पहलों का उद्देश्य यौन कर्मियों के सामने आने वाली समस्याओं का समाधान करना और आवश्यक सेवाओं तक उनकी पहुंच सुनिश्चित करना है। साथ ही उनके पुनर्वास पर भी ध्यान केंद्रित करना है। नंबर आठ, ग्वालियर रेशमपुरा। मध्य प्रदेश के ग्वालियर में रेशमपुरा एक बड़ा रेड लाइट इलाका है। बताया जा है कि रेशमपुरा के इस बाजार में विदेशी लड़कियों के साथ मॉडल्स, कॉलेज गर्ल्स मिलती है। खबरों के अनुसार यहां मोबाइल, इंटरनेट के माध्यम से कॉल गर्ल्स की बुकिंग होती है। बुकिंग के बाद ईमेल या मोबाइल से लड़कियों की डिलीवरी की जाती है। रेशमपुरा में लड़कियां को ठेके पर या वेतन पर रखा जाता है।